हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि। अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
नमस्कार। jyotish gyan में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। छठ पर्व के विशेष मौके पर सभी को बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। छठ माता का व्रत और सूर्य साधना का महत्व अपने आप में विशेष होता है। पूरे भारतवर्ष में इस विशेष प्रकार के पर्व को बड़ी धूमधाम के साथ मनाया जाता है। और रही बात पूर्वी भारत में, खास तौर से बहुत अच्छे से इस व्रत का नियम विधि विधान के साथ किया जाता है। चार दिन का ये एक विशेष प्रकार का पर्व होता है और तीन दिन में इसमें विशेष प्रकार के कठोर नियमों को निभाते हुए हमें अपने आराध्य की स्तुति में लिप्त होना पड़ता है। वास्तव में ये व्रत अपने आप में एक बहुत विशाल व्रत है, एक बहुत बड़ा अपने आप में पूजन है। जहाँ छठ माता का पूजन किया जाता है, वहीं इसमें सूर्य भगवान की साधना को एक विशेष प्रकार का महत्व दिया जाता है। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष में ये व्रत किया जाता है। इसकी मैं आपको तारीख भी बता देता हूँ, सारी चीज़ें इस लघु विशेषांक में आपको सुनने और जानने को मिलेंगी। सबसे पहली बात, भारतीय दर्शन शास्त्र, भारतीय शास्त्र और भारतीय धर्मा शास्त्र के अनुसार विशेष प्रकार के जो हम लोग व्रत करते हैं, इसके विशेष प्रकार के पुण्य की प्राप्ति, विशेष प्रकार के पुण्य फल की प्राप्ति अवश्य मिलती है। आप ये न समझें कि मात्र इस प्रकार के व्रत रखने वाला व्यक्ति एक अंधविश्वासी होता है या इस प्रकार के व्रत रखने से या इस प्रकार की साधनाएं करने से क्या होता है। बहुत कुछ होता है। अगर हम किसी चीज़ को बहुत मन से करें, बहुत दिल से करें, तो वास्तव में हम बहुत बड़े-बड़े वरदान प्राप्त कर सकते हैं। अब देखो, छठ पूजा में जब सूर्य भगवान की साधना की जाती है, आप और हम तो एक साधारण से इंसान हैं। जब हम सूर्य भगवान की साधना करते हैं ना, विशेष प्रकार के पुण्यों की प्राप्ति हमें सूर्य भगवान के आशीर्वाद से प्राप्त होती है। और हम और आप जिस प्रकार से मैंने कहा, हम तो साधारण से इंसान हैं। सूर्य साधना समय समय पर विशेष प्रकार के ऋषियों ने, तपस्वियों ने, मुनियों ने, सभी ने की है। और ये छठ पूजन, ये छठ व्रत, भगवान सूर्य की साधना अनादिकाल से चली आ रही है। गायत्री मंत्र की हम साधना करते हैं, हम सूर्य को साक्षी मान करके गायत्री मंत्र की साधना पूरे विश्व में की जाती है। कुंती ने सूर्य साधना की, किसी से नहीं छिपा, कर्ण उत्पन्न हुए और किस प्रकार के मेधावी कर्ण रहे हैं ये भी किसी से नहीं छुपा है। किस प्रकार से दानवीर कर्ण की चर्चाएं महाभारत में हमें सुनने और जानने को मिलती हैं। सूर्य की साधना का प्रताप रहा। नाना भांति से सूर्य की साधनाएं की गई हैं। सीता माता ने भी सूर्य की साधना की है। समय समय पर विशेष प्रकार की देवी देवताओं ने भी सूर्य की साधनाएं की हैं। सूर्य की साधना अपने आप में अनमोल होती है। नवग्रहों के राजा सूर्य होते हैं और ये जो छठ व्रत होता है, पुत्र प्राप्ति होने के पश्चात छठ व्रत किया जाता है। इसी के साथ साथ एक विशेष बात और बताएं, जिनको संतान ना होती हो, जिनको संतान ना होती हो, उनके लिए भी षष्ठी माता का व्रत रखना और षष्ठी माता के पूर्ण विधि विधान को करना अपने आप में अति उत्तम माना जाता। बाकी देखो, इसके साथ साथ कुछ अपनी प्रांतीय परंपराएं भी हैं। अपनी अपनी परंपराओं के हिसाब से भी व्यक्ति इस व्रत को करता है। खैर, अब मैं कम टू द पॉइंट पे आ जाता हूँ। कहने का भाव कि ये सूर्य की एक जटिल साधना है। इसमें निराहार व्रत, बिना नमक के व्रत, बड़ा अद्भुत होता है ये। इसे आप एक बार कभी आपको करने का सौभाग्य प्राप्त हो, इस व्रत को आप लोग ज़रूर कीजिएगा। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा व्रत होता है। अब देखो, इसकी हम बात करते हैं, जैसे एक चांद्रायण व्रत होता है, पंद्रह दिन का चांद्रायण व्रत होता है। पंद्रह दिन आहार घटाते जाते हैं और पंद्रह दिन धीरे धीरे आहार को बढ़ाते जाते हैं। अपने आप में एक विशाल व्रत होता है चांद्रायण व्रत। लेकिन षष्ठी व्रत, सूर्य व्रत, ये अपने आप में ये भी एक बहुत बड़ा अनोखा अनुपम व्रत माना जाता है। दो तारीख यानी कि दो नवंबर की छठ है, षष्ठी दो नवंबर की है और तीन नवंबर की प्रातःकाल तक ये व्रत रहेगा। एक नवंबर को बिना नमक का भोजन, बाकी अपनी अपनी परंपराएं हैं।
दो नवंबर को कैसा निर्जल निराहार रह करके इस तप तितिक्षा को किया जाता है। दो नवंबर दिन शनिवार षष्ठी रात्रि पर्यंत में पच्चीस बजकर के तीस मिनट तक षष्ठी की वेला रहेगी, यानी कि और वैसे भी इसमें रात्रि पर्यंत तो जागरण होता ही होता है, लेकिन जिस वक्त में सूर्य छिप रहे होते हैं उस वक्त में छिपते हुए सूर्य का विशेष प्रकार से पूजन किया जाता है। देखिएगा भारत की परंपराएं, उगते हुए सूर्य का भी पूजन होता है, उगते हुए सूर्य को पूरे विश्व विश्व में अर्घ जल दिया जाता है, लेकिन यहाँ छिपते हुए सूर्य की भी साधना की जाती है। कितनी अच्छी बात है। तो जिस वक्त में सूर्य अस्त होने को होते हैं, जल, सरोवर, किसी पवित्र नदी, जहाँ पर भी जिसका जैसा हिसाब होता है वहाँ पर भी इस व्रत को करने वाले नर नारी पहुँचते हैं। और ख़ास तौर से नारियाँ तो अग्रणीय रहती हैं इस प्रकार के व्रत करने में, उनका एक विशेष बलि बलिदान अपने परिवार के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी सुख शांति के लिए एक विशेष प्रकार का बलिदान नारियों के अंदर वास्तव में छिपा होता है। सूप टाइप की जो एक छबड़ी जिसको हम कह सकते हैं, डलिया कह सकते हैं, उस प्रकार का एक विशेष आपने देखा ही होगा, सारे आजकल तो इंटरनेट पे सारी चीज़ें आपको देखने जानने को मिल जाती हैं। नाना भांति के उसमें फल फ्रूट सभी रखे जाते हैं। क्यों? जैसे हम अपने देवता को भोग लगाते हैं कि कोई चीज़ छूट ना जाए। फल फ्रूट नाना भांति के कंद मूल सारी चीज़ें उसमें रख ली जाती हैं। और देखो भाई, जिसकी जैसी जैसी हैसियत होती है वो अपनी हैसियत के हिसाब से अपने प्रभु को, अपने आराध्य को प्रसन्न करने का प्रयास करता है। तो जैसे कि अब आप इसमें ध्यान रखें, दो तारीख की संध्या को जलाशय के किनारे जाकर के सूर्य भगवान की साधना करें। गन्ना भी इसमें ले जाना होता है, चार गन्ने और समस्त प्रकार का, चाहे एक एक फल ले लें और फूल ले लें, सुगंधित द्रव्य ले लें, कंदमूल भी इसमें आप शामिल कर सकते हैं। वहाँ जाएं और सूर्य भगवान को प्रणाम करें और जिस वक्त में सूर्य भगवान को आप सभी प्रकार से नमन नमस्कार करके अपना जो भी विशेष आपका, देखो हर व्यक्ति के मन में एक आशा होती है कि परमात्मा आपकी कृपा से, हे सूर्य नारायण, हे छठ माता, आपकी कृपा से मेरे घर में सुख शांति बनी रहे, मेरी संतानें दीर्घायु हो, मेरे पति दीर्घायु हो, मेरे घर में पुत्र कलत्र सदैव अच्छे से बने रहें। ऐसी भावना करते हुए मेरे विश्व में सुख शांति बनी रहे, मेरे देश में सुख शांति बनी रहे, किसी को कोई कष्ट ना हो, ऐसा विशेष प्रकार का संकल्प करते हुए हम नाना भांति के पदार्थ भगवान सूर्य को अर्पण करते हैं।
और उसके साथ साथ विशेष मंत्र की साधनाएं, सूर्य के विशेष मंत्र हैं ओम ह्रीं ह्रीं सूर्याय नमः, ओम ह्रीं सूर्याय नमः, ओम ह्रीं तिग्म रश्मये आरोग्यदाय सूर्याय स्वाहा। नाना भांति के सूर्य मंत्र हैं, अदरवाइज आपसे ज़्यादा कुछ नहीं आता है तो केवल ओम ह्रीं सूर्याय नमः, ओम ह्रीं सूर्याय नमः, इस मंत्र को केवल पढ़ सकते हैं। सूर्य को सब कुछ प्रस्तुत करें, अर्पण करें। और ये भी आपने देखा होगा कि किस प्रकार से पूरी रात्रि इस साधना में जागरण किया जाता, सोते नहीं हैं, पूरी रात्रि जागरण करके अपने उपास्य की साधना करते रहते हैं। जिन लोगों को मंत्र साधनाएं आती हैं वो लोग मंत्र साधनाएं करते हैं, अदरवाइज शयन इसमें जो ख़ास तौर से महिलाएं शयन करती हैं वो ज़मीन पर ही शयन करती हैं, यानी कि पिछले दो दिनों में भी बिस्तर का परित्याग कर दिया जाता। चार दिवसीय व्रत होता है, लेकिन तीन दिन की इसमें विशेष प्रकार की कठोर साधना चलती है। तो तारीख ध्यान रखें, शनिवार का दिन है, दो तारीख है, दो नवंबर, षष्ठी संध्या के समय सूर्य भगवान को जो भी हमसे बन पड़े हम उनको अर्पित करें और अपने व्रत के लिए एक विशेष प्रकार का दिव्य संकल्प लें। रात्रि पर्यंत जागरण रहता है, निराहार लोग रहते हैं, भोजन आदि बिल्कुल भी नहीं करते हैं। लेकिन अगर कहीं किसी को विशेष प्रकार की समस्याएं हैं, डायबिटिक समस्याएं हैं या कुछ हैं, तो ध्यान रखें हमारे सभी दर्शक कि भगवान नाराज़ नहीं होते हैं। रोगी को भगवान ने क्षमा किया है, बालक को भगवान ने क्षमा किया है, और किसी यात्रा में कोई मुसाफिर हो और उस किसी वजह से उसको व्रत में कोई फल या कुछ लेना पड़ जाए तो भगवान ने उसको भी क्षमा किया है। रोगी, बालक और रोगी, ये ध्यान रखें, मुसाफिर यानी कि तीन लोगों को माफ़ किया जाता है। लेकिन एक व्यक्ति जानबूझ करके अपने व्रत को खंडित करे तो ये कहीं ना कहीं अच्छा नहीं माना जाता। तीन नवंबर की सुबह जिस वक्त में सूर्य उदय होते हैं, उस उदय काल होने से पहले ही घाट पर पहुंच जाएं, पानी के किनारे पहुंच जाएं और सूर्य भगवान को सुगंधित द्रव्य अर्पित करते हुए अर्घ्य दें, सूर्य भगवान को जल दें। जिन्हें अर्घ्य मंत्र आता है, ओम ह्रीं सूर्य देवाय नमः बोलकर भी जल दे सकते हैं, दे सकती हैं, है ना। ओम ह्रीं तेजो रासु सूर्य से, विशेष प्रकार के मंत्र हैं सूर्य के, लेकिन मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ कि हर व्यक्ति नहीं पढ़ पाता। अब जिनको आता है देखो उनको तो आता ही आता है, नहीं तो सबसे अच्छा है ओम ह्रीं सूर्याय नमः, ओम ह्रीं आदित्याय नमः, ओम ह्रीं भास्कराय नमः।
ऐसा बोलते हुए हिरम बीज जरूर लगाएं। ये सम्मोहन बीज होता है, माया बीज होता है, बड़ा अच्छा इसका लाभ मिलता है। सूर्य भगवान को जल दें। उसके बाद जो आपकी अपनी प्रांतीय परंपराएं हैं, 3 नवंबर को सुबह वो करें और उसके बाद वहीं थोड़ा सा जल ग्रहण करके या किसी अपने परिवार के बड़े बुजुर्ग से, सम्मान्य व्यक्ति से जल ग्रहण करके अपने व्रत का पारायण करें। यानी कि देखो कितना लंबा व्रत हो गया है ना। 1 नवंबर को पंचमी में एक तरह से विदाउट नमकीन भोजन पंचमी में, और छठ में निराहार निराजल, पूरी रात पर्यंत जागरण, दिन भर साधनाएं, रात भर साधनाएं, तो ऐसा कठोर तप। और फिर पूरे पहर निमटने के बाद 3 तारीख की सुबह उदय होते हुए सूर्य को अर्घ्य आदि पूजन आदि करने के उपरांत इस व्रत का समापन किया जाता है। इस व्रत को नाना भांति के नामों से पुकारा जाता है, लेकिन कुल मिलाकर के सूर्य भगवान की साधना का ये विशेष पर्व है। छठ मैया की साधना का ये विशेष पर्व माना जाता है। सूर्य साधनाएं, ऐसे कई ग्रंथ हैं जिनमें सूर्य भगवान की विशेष साधनाओं का हवाला मिलता है। ऐसी कई उपासनाएं समय समय पर हमने भी अपने दर्शकों को, साधकों को करवाई हैं कि दिन में कुछ दिव्य सामग्री लेकर के सूर्य के सामने खड़ा हो जाते हैं और जैसे जैसे दिन भर सूर्य घूमते हैं वैसे वैसे हम धीरे धीरे घूमते जाते हैं। पूरे दिन का ये व्रत होता है। एक सूर्य का व्रत और होता है। तो कहने का भाव, सूर्य व्रत प्रमाणिक है। शास्त्रों में इस व्रत का विशेष प्रकार का अपना उल्लेख होता है। जीवन में सदग्रस्त महिलाएं, पुत्रवान पुत्रवती महिलाएं एक बार जीवन में इस व्रत को जरूर कीजिएगा। और ख़ास तौर से आप झारखंड जाएं, आप बिहार जाएं, वहाँ देखें कि कितने तन्मय होकर के वहाँ इस व्रत को किया जाता है। और वास्तव में इस व्रत को करने से सूर्य नारायण की और छठ माता की विशेष प्रकार की अनुकंपा, विशेष प्रकार के वरदान उस परिवार को अवश्य प्राप्त होते हैं। हम लोग नवग्रहों में सूर्य भगवान की विशेष साधनाएं करते हैं, करते हैं ना। तो कहने का भाव कि सूर्य नारायण की साधना किसी भी रूप में की जाए, निश्चित निश्चित तौर से हमें लाभ की प्राप्ति होती है। एक बात ज़रूर मैं कहना चाहूँगा, जिन्होंने ये सूर्य नारायण का विशेष प्रकार का व्रत जो लोग कर रहे हैं, 3 नवंबर को अगर संभव हो तो जिस वक्त वक्त आप अपने व्रत का पारायण करें, व्रत को परिपूर्ण करें, उस वक्त में गाय को उस दिन में किसी भी समय, ख़ासतौर से 12 बजे तक, क्योंकि सूर्य तो उदय प्रातःकाल हो जाएंगे, गाय को 21 पेड़ी थोड़ा थोड़ा गुड़ ज़रूर खिलाएं।
किसी सन्यासी को लाल रंग के वस्त्र दान करें, अति उत्तम रहेगा, बहुत उत्तम रहेगा। और साथ में उस दिन आदित्य हृदय स्तोत्र सुनना, यानी कि दो तारीख को भी आदित्य हृदय स्तोत्र सुनना, चाहे सुने, आजकल तो मोबाइल में सारा सिस्टम होता है, आदित्य के विशेष प्रकार के स्तोत्र सुनना, सूर्य अष्टक सुनना, सूर्य भगवान के 1008 नाम सुनना, सूर्य सहस्त्र नाम जिसको कहते हैं, अपने आप में आपकी साधना को अद्भुत बनाएगा, अपने आप में चार चांद लगाएगा। और जो कुछ मान्यताएं हैं, मान्यताओं के हिसाब से षष्ठी देवी का जो व्रत होता है, खास तौर से संतान प्राप्ति के लिए एक विशेष मंत्र होता है, ओम ह्रीम षष्ठी देव्यै नमः मंत्र होता है। ओम ह्रीम, ये संतान के लिए होता है स्पेशल मंत्र, ओम ह्रीम षष्ठी देव्यै नमः। तो दर्शकों, मेरी चलते चलते इस कार्यक्रम में फिर सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं इस विशेष प्रकार के आयोजन के लिए, इस विशेष प्रकार के छठ पूजन और सूर्य भगवान की साधना के लिए। अगले साल इस बार मैं थोड़ा सा विलंब से ये सब चीज़ें अपने दर्शकों के साथ शेयर कर पाया। अगले साल हम प्रयास करेंगे कम से कम 10-15 दिन पहले ही सारी चीज़ें और विस्तार के साथ अपने दर्शकों को के साथ साझा की जाए। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। नमस्कार।
भगवान से जुड़ो और भगवान को से जुड़ने का जरिया आपने बताया, बहुत अच्छा लगा, बहुत धन्यवाद। और सनातन धर्म को जिंदा रखने के लिए आप जो प्रयास कर रहे हैं बहुत सराहनीय है। हम लोग को मौका मिला है, हम लोग भाग्यशाली हैं जो आपके करीब आने का हम लोग को मौका मिला है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक।
प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
ऐ गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि। ऐ गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।